हेलो स्टूडेंट्स तो आज आपकी क्लास है साइंस की क्लास, ठीक है? और आपकी साइंस की बुक्स भी चेंज हो चुकी हैं और आपका पहला चैप्टर आज अपन पढ़ने जा रहे हैं। पहले चैप्टर का नाम है फ़ूड, ठीक है? तो आज अपन चैप्टर में पढ़ेंगे कि फ़ूड क्या होता है। फ़ूड मतलब सबको पता ही है कि नॉर्मल जो अपन खाना खाते हैं उसे क्या बोलते हैं? फ़ूड। लेकिन अब अपन फ़ूड के बारे में डिटेल्स पढ़ेंगे अच्छे से कि फ़ूड कैसे बनता है, इसमें कौन कौन सी चीज़ें होती हैं और अलग अलग जानवर या इंसान कौन सा अलग अलग तरह का फ़ूड खाते हैं, हमें कैसा फ़ूड खाना चाहिए, कैसा नहीं खाना चाहिए, तो फ़ूड के बारे में पूरा पढ़ेंगे, ठीक है? तो आइए अपन चैप्टर स्टार्ट करते हैं। सभी बच्चे ध्यान से, मैं मैं, मैं जहाँ पे लाइन हाथ रखूँगा वहाँ पे ध्यान से पढ़ते रहेंगे मेरे साथ साथ और चैप्टर को समझने की कोशिश करेंगे। चलो, हमारे चैप्टर का नाम है फूड और food where does it come from. Where does it come from का मतलब ये कहाँ से आता है, ठीक है? तो इसमें अपन रीडिंग स्टार्ट करते हैं। What did you eat at home today, आज आपने घर पे क्या खाया? Find out what your friend eat today, अपने फ्रेंड से बात करें और उनसे पूछे कि उन्होंने क्या खाया। Did you eat the same kind of food yesterday and today, क्या आपने कल और आज सेम फूड खाया? We all eat different kinds of food at different times isn't it, ठीक है? तो आंसर है नहीं, हम अलग अलग टाइम पे अलग अलग फूड खाते हैं। सुबह हम हल्का खाना खाते हैं, नाश्ता करते हैं, दोपहर में खाना खाते हैं, शाम को रोटी सब्जी खाते हैं, ठीक है? तो अलग अलग टाइम पे हम अलग अलग तरह का फूड कंज्यूम करते हैं। अब अगला पॉइंट हमारा फूड वेराइटी। वेराइटी का मतलब होता है अलग अलग तरह का फूड पाया जाना। फूड बहुत अलग अलग डिफरेंट तरह का फूड होता है, ठीक है? Ask your friends in the school about the items they would be eating during the day, ठीक है? आप अपने फ्रेंड से बात करें कि वो पूरे दिन भर क्या क्या खाते हैं। See if you can also get this information from friends staying in different state. और अलग अलग अगर आपके कोई बहुत अलग दूर दूर स्टेट्स में या दूसरी जगह पे फ्रेंड्स है तो उनसे भी बात करें। List all the items in your notebook और उनकी एक टेबल बनाएं, ठीक है? तो जब आप पूछोगे तो आपको पता चलेगा राजस्थानी लोग अलग तरह का फूड खाते हैं, पंजाबी लोग अलग खाते हैं, जो समुद्र के पास जैसे कोलकाता, मुंबई, वहाँ वाले लोग अलग तरह का फूड खाते हैं, ठीक है? There seems to be so much variety in the food that we eat. What are these food items made of? अब अपन अलग अलग तरह का खाना खाते हैं तो ये फूड बना किसका होता है? Think about rice cooked at home. आपके घर में चावल बनता है, चावल सबने खाया है, मैंने भी खाया, आपने भी खाया है, तो राइस बनता है घर पे। We take raw rice and boil it in water, just two material और ingredients are needed to prepare a dish of boiled rice, ठीक है? तो अपन चावल खाते हैं, तो चावल कैसे बनाते हैं? अपन सूखा चावल लेते हैं, मार्केट से लाते हैं और उसको पानी में उबाल देते हैं, ठीक है? सिर्फ हमें चावल बनाने के लिए दो ही चीज़ें चाहिए, एक तो चावल और एक पानी। इंग्रेडिएंट्स क्या होता है? वो चीज़ें जो फूड बनाने में काम आए वो क्या कहलाती हैं? इंग्रेडिएंट्स। जैसे अपन चाय बनाएं तो टी, मिल्क, शुगर और वाटर, ये चारों चीज़ें क्या हो गई? टी के इंग्रेडिएंट्स हो गए, ठीक है? तो इंग्रेडिएंट्स अगर चावल बनाते हैं तो दो इंग्रेडिएंट्स होते हैं, एक तो राइस और एक Water. On the other hand some on the other hand some food items are made up of many ingredients. लेकिन कई ऐसे फूड होते हैं जो दो चीज़ों के नहीं, बहुत सारी चीज़ों के बने हुए होते हैं। To prepare vegetable curry we need different kinds of vegetable, salt, spices, oil and so on. लेकिन मान लो अपन को सब्जी बनानी है तो सब्जी में आपको नमक भी चाहिए, हल्दी भी चाहिए, मिर्ची भी चाहिए, हरा धनिया भी चाहिए, प्याज भी चाहिए, टमाटर भी चाहिए और बहुत सारी चीज़ें चाहिए, ठीक है। Choose some of the items you listed in table 1.1 and try to find out what ingredients are used to prepare these. आप अलग-अलग फूड का नाम लिखिए और आप देखिए कि अलग-अलग फूड में क्या-क्या चीज़ें लगती हैं, ठीक है। By discussing with your friends and elders at home. जैसे कि मान लो अपन रोटी बनाते हैं तो रोटी में क्या-क्या लगता है, नमक लगता है, आटा लगता है और पानी लगता है, ठीक है। अगर अपन सब्जी बनाए तो और ज़्यादा चीज़ें लगती है, ठीक है। अगर अपन मान लो कोई अगर हलवा बनाए तो सूजी लगेगी, उसके अंदर बादाम, अपन बादाम डाले तो बादाम लगेगी, चीनी डलेगी और घी डलेगा, तो ये उसके क्या हो गए, इंग्रेडिएंट्स हो गए, ठीक है। List them in table 1.2, some examples are given here, add some more items to the list. जैसे रोटी चपाती, तो रोटी किसकी बनती है, आटा और वाटर की, तो आटा और वाटर फूड, कौन सा फूड, रोटी चपाती की क्या हो गए, इंग्रेडिएंट्स हो गए। दूसरा बात करें दाल, ठीक है, तो दाल अगर अपन बनाते हैं तो उसके लिए पहले तो सूखी दाल चाहिए जिसको अपन बोलते हैं पल्सेस, वाटर पानी चाहिए उबालने के लिए, सॉल्ट चाहिए, ऑयल चाहिए, ऑयल या घी, कई लोग ऑयल में बनाते हैं, कई लोग घी में बनाते हैं, स्पाइसेस, नमक मिर्च मसाले चाहिए, तो ये सारे दाल के क्या हो गए, इंग्रेडिएंट्स। आगे बढ़ते हैं। What do we need, what do we need, what do we find, do we find some ingredients common different from food items, ठीक है। तो अपना जो खाना होता है वो इंग्रेडिएंट्स से क्या होता है, थोड़ा अलग होता है। Discuss in the class, where do these ingredients come from. तो अपन जो भोजन बनाते हैं, अपना फूड बनाते हैं, तो उसके जो इंग्रेडिएंट्स है यानी जो सामान है जिनसे भोजन बनाया जाता है वो कहाँ से आता है। जैसे कि मान लो अपन बात करें रोटी की, तो आटा कहाँ से आता है, खेत में अपन गेहूँ उगाते हैं, फिर उसको खरीदते, अपन गेहूँ खरीद कर लाते हैं, फिर उसको चक्की पे गेहूँ को पिसवा कर उसका आटा बनाते हैं और फिर नमक लेकर आते हैं, ठीक है। तो नमक कहाँ से आता है, तो नमक, अ, झीलें या समुद्र से जो नमक निकलता है उसको फिल्टर करके वहाँ से नमक आता है। तो अलग-अलग इंग्रेडिएंट जो फूड में बनते हैं वो अलग-अलग जगह से आते हैं, ठीक है। अब आता है अगला food materials and sources. It may be easy for us to guess the sources of some of the ingredients that we listed in table 1.2. हमने जैसे कि अब अभी अपन ने फूड के बारे में बात की, जैसे आटा, रोटी के बारे में बात किया, तो अपन पता लगा सकते हैं कि कौन-कौन सी चीज़ कहाँ से आती है। Fruits and vegetables for instance, जैसे कि मान लो अगर अपन को फ्रूट्स और वेजिटेबल्स वो कहाँ आती, कहाँ से आती है, तो फ्रूट्स तो आते हैं हमें पेड़ों से और वेजिटेबल खेत में छोटे-छोटे जो, अ, फसल उगाते हैं वहाँ से हमें वेजिटेबल्स मिलती है। Where do they come from, plants of course. तो जितने भी फ्रूट्स और वेजिटेबल्स हमें कौन प्रोवाइड करता है, प्लांट्स, ठीक है।
What are the sources of rice और वीट राइस और वीट का सोर्स क्या है, यानी कहाँ से मिलता है, तो उसके भी क्या है, plant. You may have seen paddy और wheat fields with rows and rows of plants which give us these grains. ठीक है, आपने गेहूँ या चावल के बड़े बड़े खेत देखे होंगे जिसमें बहुत सारे गेहूँ या चावल के पौधे उगे हुए होते हैं और उनसे हमें ग्रेन्स यानी हमें ये खाने की चीज़ें मिलती है। And then there are food items like milk, और और भी तरह के दूसरे तरह के फूड आइटम्स है जैसे milk, egg, meat which come from animals. और ये फूड आइटम्स हमें कहाँ से मिलते हैं, एनिमल। जैसे मिल्क कहाँ से मिलेगा, बकरी से या गाय से या बफेलो से मिलेगा। एग्स कहाँ से मिलेंगे, मुर्गी से मिलेगा। मीट मुर्गे को या बकरी को काट कर जो या फिश उससे बनने वाली चीज़ को क्या बोलते हैं, मीट। तो कुछ फूड आइटम्स हमें प्लांट से मिलते हैं और कुछ फूड आइटम्स हमें एनिमल से मिलते हैं। ठीक है, अब अगली एक्टिविटी पढ़ते हैं। Let us take the food items listed earlier and trying to find out where they come from, the ingredients and the sources. तो अपन कुछ फूड आइटम्स की बात करें कि वो उनके इंग्रेडिएंट्स कहाँ से आते हैं और वो कहाँ से, कहाँ पे पैदा होते हैं, कहाँ से पाए जाते हैं। ठीक है, जैसे पहला क्या है, ये आपको पहली फिगर दी गई है राइस। तो राइस कहाँ पे मिलेगा हमें, अपन को लैंड पे, जब अपन फार्मिंग करेंगे तो वहाँ से हमें राइस मिलेगा। ठीक है, source of food grains paddy field, wheat grains is transported. ठीक है, तो पहले तो खेत में फूड उगाया जाता है, ठीक है, फिर इनको काटा जाता है, फिर काटने के बाद इनको बोरियों में, मतलब इसको मशीन से निकाला जाता है, फिर बोरियों में भर के फिर ट्रांसपोर्ट करके लोगों में बेचा जाता है। ठीक है, यहाँ पे देखो कुछ हमें फोटोज दे रखी हैं, ये हमारे फ्रूट्स हो गए, ये रोटी चपा, अ, रोटी है, इसका क्या हो गया, प्लांट सोर्स है। फ्रूट्स के भी सोर्स क्या है, प्लांट। लेकिन एग या हमें मीट अगर चिकन खानी है तो उसका सोर्स कौन है, एनिमल। ठीक है, तो अब हमें कुछ एक लिस्ट दी है, जैसे मान लो अपन फूड बनाना चाहते हैं इडली, इडली सभी ने खाया होगा, इडली सांभर नाम सुना है, मार्केट से लाते हैं, कई लोग घर पे बनाते हैं। तो इडली कैसे, इडली का में जो आटा होता है वो किसका होता है, राइस का बना होता है। ठीक है, मैदा से बनता है तो मैदा किसकी होती है, वो सॉरी सूजी से बनता है तो सूजी किसकी होती है, राइस की। उड़द दाल होती है, पानी, सॉल्ट यानी नमक मिलता है, वाटर मिलता है। ठीक है, अब ये इसमें से राइस, उड़द दाल ये हमें कहाँ से मिलती है, प्लांट से। ठीक है, तो इनका सोर्स क्या हो गया, प्लांट। अब बात करें चिकन करी, यानी एक नॉनवेज ये है, चिक नॉनवेज अगर अपन बनाते हैं, ठीक है, तो चिकन मिलता है हमें। चिकन कहाँ से मिलता है, जब मुर्गी को काट के लेते हैं, स्पाइसेस मसाले लेते हैं, ऑयल या घी लेते हैं अपन। ठीक है, तो चिकन कहाँ से मिलता है, ये एक एनिमल का सोर्स है, एनिमल से मिलता है। और ऑयल घी कहाँ से मिलता है, प्लांट्स और एनिमल से। ऑयल और घी क्या होता है, प्लांट्स और एनिमल से मिलता है। ठीक है, तो उनका सोर्स प्लांट्स और एनिमल्स हो गया। एक और फूड की बात करें अपन, खीर की। अगर घर में खीर बनी हो, खीर सबको पसंद है, मेरे को बहुत पसंद है, आपको बहुत पसंद है, तो खीर किससे बनती है, खीर में अपन मिल्क यूज़ करते हैं तो मिल्क कहाँ से मिलता है, एनिमल से। चावल डालते हैं तो चावल कहाँ से मिलता है, प्लांट से। शुगर डालते हैं तो शुगर भी कहाँ से मिलता है, प्लांट से ही मिलता है। गन्ने के जो खेत होते हैं तो उसमें जो गन्ना निकलता है तो उसी से क्या बनता है हमारा, शुगर।
What do we conclude from the activity? Plants are the sources of food ingredients like grains, cereals, vegetables and fruits. तो प्लांट से हमें ग्रेन्स यानी अनाज, सीरियल्स दालें, वेजिटेबल्स और फ्रूट्स मिलते हैं। Animals provide us with milk, meat products and eggs. और जानवरों से हमें मिल्क, मीट यानी मटन और एग्स मिलते हैं। Cow, goat, buffalo are some common animals which give us milk. Milk and milk products are, अब मिल्क से बहुत सारी चीज़ें बनती है जैसे बटर, क्रीम, चीज़, कर्ड, ये सारे क्या है, मिल्क से बनते हैं। तो अल्टीमेटली इनका फाइनल सोर्स क्या हो गया, फाइनल सोर्स हो गया एनिमल्स, क्योंकि एनिमल जब मिल्क देंगे तभी इनसे ये सारी चीज़ें मिलेगी। Can you name some other animals which give us milk? जैसे और अपन बताएँ, गोट से हमें मिल्क मिलता है, गोट तो नाम आ गया, कैमल से हमें क्या मिलता है, मिल्क मिलता है। Plant parts and animal food products as food. अब कई ऐसे प्लांट के पार्ट्स हैं जिनको अपन और एनिमल के कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो अपन फूड के तौर पर काम, काम में लेते हैं। Plants are, plants are one source of our food, which part of the plant, ठीक है। तो प्लांट का कौन सा पार्ट अपन फूड के तौर पर काम में लेते हैं। We eat many leafy vegetables, बहुत सारे पत्तियों वाले सब्जी खाते हैं, जैसे कि मान लो पालक होता है, पालक पत्तियों वाली सब्जी है, धनिया है, पत्तियों वाला पार्ट है। We eat fruits of some plants, और कुछ प्लांट्स के अपन फ्रूट्स खाते हैं, जैसे आम हो गया, एप्पल हो गया। समटाइम्स रूट्स, कई बार रूट्स खाते हैं, जैसे कि मान लो रेडिश है, कैरेट है, ये सारी क्या है, रूट्स ही है, ठीक है। समटाइम्स कई बार स्टेम्स खाते हैं और कई बार फ्लावर्स खाते हैं। Have you ever eaten pumpkin, आपने कभी पंपकिन खाया है, ठीक है। Flowers dipped in rice paste and fried, ठीक है, जिन पंपकिन के फ्लावर्स को राइस के पेस्ट में डिप करके फ्राई करके खाते हैं और बहुत अच्छे टेस्टी लगते हैं, ठीक है। Some plants have two or more edible parts, कई प्लांट्स हमें एक से ज़्यादा चीज़ें खाने की देते हैं। Seeds of mustard plant give us oil and the leaves are used as vegetable. जैसे मस्टर्ड प्लांट जो सरसों है उसकी सीड से हमें सरसों का तेल मिलता है और उनकी लीव्स से सरसों का साग बनता है। Can you think of the different parts of the banana plant as food? देखो बनाना का अपन को बनाना से केला मिल, केला तो मिलता ही है, ठीक है। थिंक ऑफ, तो बनाना प्लांट से हमें क्या मिलता है, फल मिलता है। Think of more examples of two or more parts of single plant are use. ऐसे कोई और एग्जाम्पल सोचो एक ही प्लांट जिसकी और चीज़ें हमें काम आए, ठीक है। जैसे मान लो मूली हो गई, मूली की अपन क्या करते हैं जब बनाते हैं तो मूली की जड़ है तो उसको भी अपन काट के काम में लेते हैं और ऊपर वाले पत्तों को भी डाल लेते हैं। चलिए आगे चलते हैं। From all the food items you have listed the table 1.3, choose some items whose ingredients are obtained from. तो आप लिस्ट बना के बना सकते हैं कि कौन से हमें प्लांट से मिलते हैं, कौन से हमें एनिमल से मिलते हैं और कौन से प्लांट के कौन से पार्ट से मिलता है। चलो अगली एक्टिविटी पढ़ते हैं। Take some dry seeds of moong और चना। मूंग और चना के कुछ सूखी बीज लीजिए, put small quantity of seeds in a container filled with water and leave this aside for day. इनको एक कंटेनर पानी से भरे में रख दीजिए और एक दिन के लिए छोड़ दीजिए। Next day drain the water completely and leave the seeds in the vessel. और अगले दिन पूरा पानी निकाल दीजिए और वेसल में ऐसे ही छोड़ दीजिए। Wrap them with a piece of wet cloth and set aside. और उनको एक गीले कपड़े में बांधकर साइड में रख दीजिए। The following day you observe changes. तो अगले दिन क्या होगा, उन बीजों में से फूट कर पत्तियां निकलने लग जाएगी। अंकुरित चने घर पे सबने खाए होंगे, चनों को क्या करते हैं, भिगो देते हैं, फिर गठरी में बांध के रख देते हैं और सुबह तक वो क्या हो जाते हैं, उग जाते हैं। ठीक है, तो वही एक्टिविटी यहाँ पे समझाई गई है। A small white structure may have grown out of the seeds. If so, seeds have sprouted. If not, wash the seeds in water, drain the water and leave them aside for another one day. तो स्प्राउट हो जाएंगी, स्प्राउट मतलब फूट कर उनमें से पत्तियां निकलने लग जाएंगी। और ऐसा नहीं हो रहा है तो आप एक दिन और भिगो कर रखिए या और उसको कपड़े में बांध कर एक दिन और रखिए, तो फिर अपने आप वो फूट जाएंगी। After washing these sprouted seeds you can eat them. और उनको आप फूटने के बाद आप खा सकते हो। देखो ऐसा फिगर देखा होगा ना आप, अपन चने खाते हैं, चनों को भिगो के फिर वो फूट जाते हैं, फिर उनको अच्छे से मसाले से छूँक के बढ़िया से खाते हैं। They can also be boiled, इनको बॉयल भी किया जा सकता है। Some add some spices and get a tasty snack to eat. तो इनको फूटने के बाद आप बॉयल कर सकते हो, फिर उसमें मिर्च मसाला मिला बनाकर एक अच्छी सी डिश बनाकर खा सकते हो। Do you have where honey comes from? अब आप चलो एक, एक और फूड की बात करते हैं, हनी। हनी मीन शहद। शहद कहाँ आता है? मधुमक्खियों के छत्ते से। Have you seen a beehive where so many bees? आपने कभी मधुमक्खी का छत्ता देखा जहाँ पे बहुत सारी मधुमक्खियाँ भिन भिना रही होती हैं? Bees collect nectar from the flowers. Nectar क्या होता है? फ्लावर के अंदर एक जूस पाया जाता है, उसको अपन क्या बोलते हैं? नेक्टर। ठीक है, तो इस नेक्टर को कौन कलेक्ट करती है? मधुमक्खियाँ, और उस छत्ते में ले जाकर भरती हैं। कन्वर्ट it into honey, हाँ तो उसको नेक्टर को कलेक्ट करती है, उसको शहद में कन्वर्ट करती है, मीठा मीठा सा होता है वो, और फिर उसको छत्ते में भरती हैं। ठीक है, flowers and their nectar may be available for a part of the year, so bees store this nectar for their use through the year. अब क्योंकि फूल क्या है पूरे साल भर नहीं आते, तो ये क्या कर लेती हैं, छत्ते में क्यों स्टोर करके रखते हैं, ताकि जब फूल आते हैं तब वहाँ से नेक्टर कलेक्ट करके उसको हनी में कन्वर्ट करके स्टोर कर लेती हैं, और फिर जब फूल चले जाते हैं तब उस छत्ते के शहद को खाती रहती हैं। When we find such beehive we collect the food. कई बार देखो अपन को, मैं सॉरी एक बार पढ़ता हूँ मैं, when we find such beehive we collect the food stored by bees as honey. कई बार अपन अपने घर में आसपास मधुमक्खी का छत्ता लग जाता है तो अपन मधुमक्खियों को उड़ाते हैं ना धुआं से, और फिर जो छत्ता रह जाता है उसमें से अपन शहद निकाल लेते हैं, तो वो भी हमारे लिए क्या हो गया, एक फूड आइटम हो गया। ठीक है, what do animals eat. अब चलो अपन ने बात कर ली अपन क्या खाते हैं, अब बात करते हैं जानवर क्या खाते हैं, गाय, ठीक है, और शेर, तो ये सब क्या खाते हैं। Do you have cattle और a pet that you take care of. आपके घर में कोई जानवर है? देखो किसी न किसी घर में कोई, को, कोई कुत्ता पालता है, कोई कैट बिल्ली पालता है। किसानों के घर में बफेलो और गोट, बकरियां या भैंस होती है। ठीक है, You will आगे बढ़ते हैं। You will then surely be aware of the food the animal eats. तो अगर आप, आपके आसपास में अगर कोई जानवर है तो आपको पक्का पता होगा कौन कौन से एनिमल क्या क्या खाते हैं। What about their what about other animals. कई ऐसे एनिमल्स होते हैं जो जंगल में रहते हैं, हमारे आसपास नहीं रहते, तो वो क्या खाते हैं। पिजन, लिजार्ड और स्मॉल इंसेक्ट में be eating as their food. Pigeon यानी कबूतर क्या खाते हैं, तो कबूतर तो दाना चुनते हैं। लिजार्ड यानी छिपकली, तो आप बारिश के दिनों में देखते हो जो बहुत छो-, छोटे मोटे कीड़े मकोड़े आ जाते हैं, तो उनको कौन खा जाता है, लिजार्ड, ठीक है। और छोटे छोटे इंसेक्ट्स क्या खाते हैं, ठीक है। तो इन्होंने एक टेबल बनाई है, कुछ टेबल दे रखी है और बाकी अपन फिल करेंगे, ठीक है। बफेलो क्या खाती है, ग्रास यानी घास खाती है। ऑयल केक खाती है यानी अपन उसको बांट देते हैं, उसको ऑयल केक कहते हैं। ग्रेन्स खाती है, कई बार अपन अनाज भी उसको डालते हैं। कैट क्या खाती है, ठीक है, तो स्मॉल एनिमल, छोटे छोटे जानवर, चूहे को बिल्ली खा जाती है, बर्ड्स को खा जाती है, दूध पी जाती है। रेट क्या खाता है, रेट क्या खाता है, रोटी खा जाता है, छोटी छोटा फूड आइटम्स क्या आता है, रेट खा जाता है, ठीक है। लायन क्या खाता है, लायन किसको खाता है, डियर को खाता है, या कोई भी मांसाहारी जानवर, मतलब कोई जानवर है तो उसको मारकर खा जाता है। टाइगर भी क्या खाता है, वो भी डियर को खाता है। स्पाइडर क्या खाता है, स्पाइडर छोटे मोटे कीड़े मकोड़ों को खाती है। लिजार्ड भी छोटे मोटे कीड़ों मकोड़ों को खाता है। काऊ क्या खाती है, काऊ जो बफेलो खाती है वही काऊ खाती है, ग्रास, ऑयल केक, हे, ग्रेन्स, ठीक है। ह्यूमन बींग्स क्या खाते हैं, ध्यान रखना ह्यूमन बींग्स भी एक जानवर है, अपन भी एनिमल्स में आते हैं, ठीक है। लेकिन ह्यूमन बीइंग को एनिमल्स से थोड़ा अलग मानते हैं क्योंकि अपन उनसे एनिमल से ज़्यादा बढ़िया है, लेकिन साइंस के हिसाब से ह्यूमन बींग्स क्या है, एक एनिमल्स है। तो ह्यूमन बींग्स क्या खाते हैं, तो ह्यूमन बींग्स फल सब्जी भी खाते हैं, रोटी भी खाते हैं, मांस मच्छी भी खाते हैं, दूध भी पीते हैं। बटरफ्लाइज क्या खाती है, तो बटरफ्लाई क्या करती है, फूलों से बटरफ्लाई फूलों, फूलों के ऊपर जो जूस होता है उसको खाती है। कौवा, कौवा क्या खाता है, तो कौवा कोई पड़ा हुआ मांस है तो उसको भी खा लेता है, रोटी भी खा लेता है, कोई फूड अगर अपना छूट गया तो, ठीक है। तो ऐसे अलग-अलग जानवर अलग अलग-अलग तरह का फूड खाते हैं, ठीक है। Several animals are listed, for some of them the type of food they eat is given. Fill in the blanks अपन ने पढ़ लिया, डिस्कस कर लिया अच्छे से। Have a look again at the table 1.5। अब वापस टेबल को देखें। The animals entered here as follows. Place the animals, animals which eat only plants और plant product, these are called herbivores. तो नया नाम आया, वो एनिमल्स जो सिर्फ प्लांट, पेड़ पौधे खाते हैं, मांस मच्छी नहीं खाते, उनको क्या बोलते हैं, हर्बीवोर्स, ठीक है। जैसे रैबिट खरगोश है, काऊ है, बफेलो है, ये सारे क्या हैं, हर्बीवोर्स है। ये सिर्फ फल सब्जियां और यही खाते हैं, हरी चीज़ें, मांस मच्छी नहीं खाते। There are some animals which eat other animals. कुछ एनिमल्स है जो मांस मच्छी या किसी दूसरे जानवर को मारकर खा जाते हैं, तो उनको क्या बोलते हैं, कार्निवोर्स। कार्निवोर्स मतलब वो जानवर जो दूसरों का मांस मच्छी खाते हैं, जैसे टाइगर हो गया, लॉयन हो गया, अभी कैट भी है, कैट हर्बीवोर्स भी है और कार्निवोर्स भी है, दूध भी पी जाती है और चूहे को मारकर भी खा जाती है। हाँ, Do you find some animals which eat both plants and animals? तो कुछ एनिमल्स प्लांट्स और एनिमल्स दोनों खाते हैं। जैसे मैंने कैट का नाम दिया, इंसान भी है कई जो वेजिटेरियन भी होते हैं, नॉन वेजिटेरियन भी होते हैं, तो उनको क्या बोलते हैं? ओमनीवोरस। तो यहाँ पे तीन जानवरों को तीन भागों में डिवाइड किया है, हर्बीवोरस जो प्लांट्स खाते हैं, कार्निवोरस जो सिर्फ मांस मच्छी एनिमल्स को खाते हैं, और ओमनीवोरस जो दोनों को खाते हैं, ठीक है। तो ये तीनों इंपॉर्टेंट डेफिनेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है आपका। जब तक ये लॉकडाउन चल रहा है आप इन तीनों डेफिनेशंस के बारे में अच्छे से लर्न कर लें, ठीक है। तो अब अपन टेबल, इन्होंने कहा कि एक टेबल बनाओ और, अ, हर्बीवोरस, कार्निवोरस और ओमनीवोरस के नाम लिखो। तो हर्बीवोरस कौन हो गया? काऊ। और कौन हो गया? गोट। और कौन हो गया? रैबिट। ये सब हरी हरी चीज़ें या फल सब्जियां खाते हैं, एनिमल्स प्लांट्स खाते हैं, एनिमल्स नहीं खाते, ठीक है। और कौन हो गया? कैमल। और कौन हो गया? बफेलो, ठीक है। अ, अब कार्निवोर जो मांस मच्छी कहते हैं, लायन हो गया, टाइगर हो गया, फॉक्स लोमड़ी हो गया, ठीक है। अ, और कार्निवोर्स कौन हो गया? देखो मांस मच्छी और कौन खाता है? स्नेक हो गया, ठीक है, स्नेक हो गया। और कौन खाता है? हम्म, ईगल हो गया, ठीक है। अब ओमनीवोरस जैसे डॉग हो गया, कैट हो गया, ह्यूमंस हो गए, ठीक है। और अपन किसकी बात करें? डॉग हो गया, कैट हो गया, ह्यूमंस हो गए, और भी आप देख सकते हो। आ, अपन बात करें क्रो हो गया, पिग हो गया, तो ये क्या है? ये मांस मच्छी और पेड़ प्लांट सब खाते हैं। तो आप इन एग्जाम्पल्स को याद रख लीजिएगा और इनकी डेफिनेशन याद कर लीजिए, आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। We know that there are many amongst us who do not get sufficient, page turn करते हैं, सफिशिएंट फूड। अब कई ऐसे भी हैं, अपन को पता है, कई ऐसे जानवर, कई ऐसे ह्यूमन्स रह जाते हैं जिनको सफिशिएंट फूड नहीं मिलता। We need to find the ways by which more food can be produced in the country. कई ऐसे लोग हैं देश में जो भूखे सो जाते हैं। आपने लॉकडाउन में देखा होगा कि सबका काम बंद हो गया तो कितने लोग भूखे रह गए, ठीक है। तो हमें देश में ज़्यादा से ज़्यादा फूड को प्रोड्यूस करना चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा, अ, पेड़ पौधे उगाने चाहिए, ज़्यादा गेहूँ अनाज उगाना चाहिए ताकि लोग, अ, पूरे देश में फूड की कमी नहीं हो। That will not be enough, we will need to find ways to ensure that the food is made easily available to one of them. लेकिन फूड प्रोड्यूस करना इंपॉर्टेंट चीज़ नहीं है, उसको सभी लोगों में बराबर बांटना भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो सभी लोगों में बराबर फूड बढ़ता रहे और कोई भूखा ना रहे, ठीक है। तो यही हमारा आज का चैप्टर था, ओवर हो गया है। कुछ कीवर्ड्स है देख लेते हैं। इंग्रेडिएंट्स जो फूड बनाने में काम आते हैं, ठीक है, जो फूड बनाने में पार्ट्स आते हैं उनको क्या बोलते हैं? इंग्रेडिएंट्स। एडिबल यानी खाने योग्य, जो चीज़ें खाने योग्य हैं, ठीक है। जैसे मान लो ख-, अ, रोटी ख़राब हो जाती है ना, तो पेरेंट्स बोलते हैं कि अब ये एडिबल नहीं रहा, ये खाने योग्य नहीं रहा, ठीक है। तो एडिबल मतलब जो खाने योग्य हो। नेक्टर क्या होता है? फ्लावर से निकले, निकलने वाला जूस, जो कौन निकालती हैं? बीज। फ्लावर्स के जूस को क्या बोलते हैं? नेक्टर। स्प्राउटेड वीट्स यानी अंकुरित चने, जो चने अपन अंकुरित करते हैं उनको स्प्राउटेड वीट्स कहते हैं। हर्बीवोर जो प्लांट्स खाते हैं, कार्निवोर जो एनिमल्स मांस मच्छी खाते हैं, ओमनीवोर जो दोनों को खाते हैं, ठीक है। तो आज के लिए अपना इतना ही था। आपका होमवर्क है कि आपको एक्सरसाइज के क्वेश्चन आंसर आपको फाइंड आउट करने हैं, मैच द कॉलम भरना है, आगे फिलअप्स को भी भरना है, ठीक है। और मैच द कॉलम, फिलअप्स और क्वेश्चन आंसर्स निकाल के आपको फेयर कॉपी में करना है। जब लॉकडाउन खत्म हो जाएगा और आप स्कूल आएंगे तो आपका ये होमवर्क चेक किया जाएगा और जो नहीं करेगा उसको पनिशमेंट मिलेगा।
तो स्टूडेंट्स, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको ये चैप्टर अच्छे से समझ में आया होगा और अगर कोई डाउट्स रह गए तो इस वीडियो को एक दो बार आप वापस रिपीट करके देखिएगा तो आपको अच्छे से समझ में आएगा। आप अपना, जब तक आपको अगला होमवर्क ना मिल जाए तब तक आप ये काम अच्छे से करेंगे और इसमें कोई आलस नहीं करेंगे। Thank you.